हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कॉम्बिनेशन ऑफ एरर्स का अगला पार्ट, जिसके अंदर होता है एरर इन द Division और Quotient। ये वाला पार्ट हम लोग देखेंगे। मतलब आपका अगर कोई भी क्वांटिटी आपको गिवन है तो उस क्वांटिटी में जो एरर है वो Division या फिर Quotient के फॉर्म में किस तरीके से हम लोग एरर को उसको निकालेंगे, वो चीज़ हमको इसमें देखनी है। तो देखिए, जैसे पिछले वीडियोज़ में हम लोगों ने देखा था कि जो एरर का निकालने का एक बेसिक मेथड होता है स्टार्टिंग में, तो वो मेथड आपको यहाँ पर भी फॉलो करना है। और अगर अपन यहाँ पे बात करें तो Division या Quotient के फॉर्म में अपने को करना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कंसिडर, इसको हम लोग z equal to A by B के फॉर्म में कंसिडर करके चलेंगे, ठीक है, क्योंकि इसने Division का बोला है। अब उसके बाद में द एरर डेल z, मतलब ये हम लोग हर क्वेश्चन में अभी तक कर रहे थे इस टाइप के, तो डेल z जो एरर हम लोग लेते हैं वो z के अंदर किस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे उसको, z मतलब जो क्वांटिटी आपको गिवन है वो प्लस माइनस डेल z उसके साथ में कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए ऊपर वाली क्वांटिटी थी a, a के साथ में क्या कर देंगे प्लस माइनस डेल ए, क्योंकि a की जो क्वांटिटी डेल ए है वो उसका एरर है और b का जो एरर है वो आपका डेल बी एरर है, तो b के साथ में प्लस माइनस अपन डेल बी कर देंगे। अब उसके बाद में अगर आप यहाँ से ऊपर वाले टर्म में से a को कॉमन लेते हैं, है ना, यहाँ से अगर अपन a कॉमन लेंगे तो जो a है वो कॉमन आ गया, तो यहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा। उसके बाद में plus minus as it is, then del A के अपॉन में क्या आ जाएगा ए, क्योंकि यहाँ पर ए अवेलेबल नहीं है और जब वो वैल्यू वहाँ अवेलेबल नहीं है तो हमको उसको क्या करना पड़ेगा, अपॉन में लिखना पड़ेगा। उसी तरीके से नीचे से हम लोग बी कॉमन ले लेंगे और बी के साथ में भी यही चीज़ हो जाएगी। अब उसके बाद में यहाँ पे ए बाई बी को हम लोगों ने इधर सेपरेट कर दिया और ये जो ऊपर वाली क्वांटिटी है one plus minus del A upon A, इसको एज इट इज रखेंगे और जो नीचे वाली क्वांटिटी है इसको हम लोग ऊपर लेके जाएंगे। तो नीचे यहाँ पे इसकी पावर है होल वन, ऊपर जाएगी तो पावर क्या हो जाएगी आपकी माइनस में आ जाएगी, मतलब कि जो पावर है वो माइनस वन हो जाएगी। एंड देन उसके आगे हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ए बाई बी की जो वैल्यू है आपकी वो हमने स्टार्टिंग में क्या मानी थी, जेड मानी थी, यानी कि ए बाई बी की जगह हम लोग कितना पुट कर सकते हैं, जेड पुट कर सकते हैं। और यहाँ पे ये वाला ब्रैकेट एज इट इज लिखेंगे हम लोग, पहला वाला ब्रैकेट, और उसके बाद में जो दूसरा वाला ब्रैकेट है उसमें हम लोग लगाएंगे बाइनोमियल थ्योरम। बाइनोमियल थ्योरम क्या होती है कि जब भी आपके पास में कोई ऐसा टर्म हो कि वन प्लस एक्स की पावर एन के फॉर्म में, तो हम लोग बाइनोमियल थ्योरम लगाते हैं और यहाँ पे इसका यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो उसका क्या हो जाएगा one minus N X, N मतलब जो पावर होती है वो और एक्स मतलब जो भी क्वांटिटी आपको यहाँ पे दी हुई होती है वो वाली। तो यहाँ पे देखिए वन आ गया, उसके बाद में ये वाले ऊपर वाले ब्रैकेट में यहाँ पे प्लस माइनस दिया हुआ है इन्होंने, ध्यान से देखिए अगर आप इसको देखें तो ये अपने को प्लस माइनस दे रखा है, लेकिन यहाँ पे माइनस प्लस हो गया। क्यों? क्योंकि जब पावर इसकी माइनस वन है तो माइनस वन का इसके अंदर आप मल्टीप्लाई करोगे तो जो उसका साइन है वो क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। और ये बाइनोमियल थ्योरम का एक छोटा सा फॉर्मूला इसके अंदर मैंने दे रखा है, तो आप इसको एक बार आ, देख सकते हैं। ऑलराइट, और अब उसके बाद में अगर अपन आगे बात करें तो हमको क्या करना है कि dividing both side by Z, दोनों साइड्स को लेफ्ट एल एच एस को और आर एच एस को दोनों को अगर हम लोग जेड से डिवाइड करते हैं तो इसको जब जेड से डिवाइड करोगे तो यहाँ तो वन हो जाएगा और डेल जेड के अपॉन में जेड आ जाएगा, और यहाँ पे जो जेड था ये जेड से जेड कट जाएगा तो सिर्फ अपने पास में ये वाला ब्रैकेट बच जाएगा, करेक्ट। अब इसके बाद में अपने को क्या करना है कि इस नंबर का इन दोनों के साथ में मल्टीप्लाई और इस नंबर का इन दोनों के साथ में मल्टीप्लाई, और जब आप सिंगल सिंगल डिजिट का इनके अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वन का वन में करोगे तो वन मिलेगा, वन का डेल बी अपॉन बी में करोगे तो यहाँ पे ये आपका minus plus del B upon B मिल जाएगा। फिर डेल ए अपॉन ए का वन में करोगे तो आपका डेल ए अपॉन ए आ जाएगा, और फिर डेल ए अपॉन ए का मल्टीप्लाई डेल बी अपॉन बी में करोगे तो आपको ये वाली क्वांटिटी मल्टीप्लाई करने पर मिल जाएगी, ठीक है। अब उसके बाद में as the terms del A upon A and del B upon B are small, their product terms can be neglected. मतलब क्या होता है कि जब कोई क्वांटिटीज छोटी होती है और छोटी क्वांटिटीज़ का जब आप और मल्टीप्लाई करते हो तो वो क्वांटिटीज़ क्या होती है और भी ज़्यादा छोटी हो जाती है। तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं कि उन क्वांटिटीज़ को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर वन बाय फोर है इंटू आपको वन बाय फोर करना हुआ तो वन बाय फोर का वन बाय फोर में मल्टीप्लाई करोगे तो वन अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, जो कि और भी छोटा है उस वाली क्वांटिटी से, ठीक है। तो इस केस में क्या कर सकते हैं, इसको नेग्लेक्ट कर देंगे। तो उसके बाद में आपको जो फाइनल आंसर मिलेगा वो मिलेगा del Z upon Z is equals to del upon A plus del B upon B, correct. तो देखिए इसके अंदर रूल कैसे अपन डिटरमाइन करेंगे, the maximum fractional error in the quotient of two quantities is equal to the sum of their individual fractional errors. मतलब इसमें भी क्या होगा, जो इंडिविजुअल क्वांटिटीज हैं उनका फ्रैक्शनल का सम हम लोग करेंगे मैक्सिमम पॉसिबल एरर के लिए। ऑलराइट, सो आज के वीडियो में इतना ही और बाकी नेक्स्ट हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। Thanks for watching.